हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब। एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है और समूह 16 के तत्वों के भौतिक गुण यहाँ पर चर्चा करेंगे। जो भी आपके पास मेरे बच्चों जैसे भौतिक अवस्था है, गलनांक क्वथनांक है, परमाणु त्रिज्या है, आयनिक त्रिज्या है, आयनन विभव है, परमाणविकता है, इलेक्ट्रॉन बंधुता है, इसके बाद अधात्मिक प्रकृति है, तो इन चीज़ों के बारे में चर्चा करेंगे। तो आपको पूरा देखना है क्योंकि ये जो आपके भौतिक गुण है कैसे पूछे जाते हैं क्वेश्चन, वो चीज़ मैं बताता हूँ। ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, समूह 16 के तत्वों के निम्न बिंदुओं के आधार पर भौतिक गुण को आप समझाइए। तो आप लोग, मैं जैसे बताता हूँ प्यारे बच्चों, आप लोगों को तैयार कर लेना। ओके, शुरू करें। सबसे पहला आपका है अधात्मिक प्रकृति, मतलब समूह 16 के तत्व पहले आपको पता होना चाहिए। ऑक्सीजन है, सल्फर है, सेलेनियम है, टेलूरियम है, पोलोनियम है, लिवरमोरियम है, ठीक है, लिवरमोरियम है, एलवी, ठीक है। तो ये चीज आपको याद होना चाहिए। ऑक्सीजन ओ होता है, सल्फर एस होता है, सेलेनियम एस होता है, टेल्यूरियम टी ई होता है, पोलोनियम पी ओ होता है। इसका ट्रिक होता है प्यारे बच्चों, आओ सास से टेलीफोन में बात करें, आप लोग ट्रिक भी याद किए होंगे। आओ सास से, देखिए आपका है ऑक्सीजन, ठीक है, फिर आपका है सल्फर, क्या सल्फर, फिर सेलेनियम। आओ सास से टेलीफोन में टेलीफोन, पोलोनियम है, फिर लीव करें, ऐसा आओ सास से टेलीफोन में बात करें, पहले का ट्रिक था। लेकिन जब से प्यारे बच्चों ये एल वी एल लिवरमोरियम है, ये जो आपका है, इसको बाद में हमने ट्रिक में जोड़ दिया, आओ साथ से टेलीफोन में लीव करें, ठीक है, लीव यानी छोड़ना होता है। तो ये हो गया प्यारा, और लाइव में मतलब रहना भी होता है, ऐसा मत कहना कि सर आप गलत बता रहे हो। तो ये हो गए आओ सास से मतलब oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium, livermorium. इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है, आपको क्रम से प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, आप लोग विजिट कर लेना और अच्छे से तैयार कर लेना। ओके, तो अधात्मिक प्रकृति प्यारे बच्चों आपको थोड़ा तैयार करना है कि इन पांच से छह तत्वों में कौन कौन से अधातु है। चूंकि आपको पता है पी ब्लॉक के तत्वों में पी कुछ धातु तत्व भी हैं, कुछ उपधातु भी हैं, जैसे छह उपधातु हैं मुख्य रूप से, और सबसे ज्यादा अधातु हैं पी ब्लॉक में ही सबसे ज्यादा अधातु तत्व हैं। एस ब्लॉक में आपके पूरे के पूरे धातु तत्व हैं, डी ब्लॉक में भी धातु हैं, लेकिन जो पी ब्लॉक है इसमें धातु, उपधातु, ठीक है, और अधातु तीनों प्रकार के तत्व उपस्थित हैं। तो कौन कौन से यहाँ पर अधातु हैं प्यारे बच्चों, तो इसमें इस समूह में तत्व ऑक्सीजन, गंधक, सेलेनियम, टेल्यूरियम अधातु है। ऑक्सीजन और गंधक में अधातु प्रवृत्ति सबसे अधिक होती है, यानी जो आपका ऑक्सीजन होता है, गंधक होता है, सेलेनियम, टेल्यूरियम, ये तो अधातु हैं, लेकिन इसमें ऑक्सीजन और जो आपका क्या होता है गंधक होता है, इसमें अधात्विक प्रकृति सबसे अधिक पाई जाती है। लेकिन इसमें से एक आपका ऐसा तत्व है, जैसे मान लीजिए टेल्यूरियम की बात करें, ये टेल्यूरियम में कुछ न कुछ धात्विक गुण के कारण इसको उपधातु भी माना जाता है, ठीक है, इसको उपधातु भी माना जाता है। हो सकता है आप लोगों को पता हो, तो टेल्यूरियम आपका उपधातु भी है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ऑक्सीजन, गंधक, सेलेनियम इसको अधातु मान लेना है और टेल्यूरियम, टेल्यूरियम जो है उपधातु है। लेकिन यहाँ पर यदि बात करें प्यारे बच्चों पोलोनियम की, तो पोलोनियम एक धातु है, ठीक है, तो आप लोगों को तैयार कर लेना है पोलोनियम क्या है, एक धातु है।
अब यदि हम आपसे कहें कि समूह में ऊपर से नीचे चलने पर धात्विक गुण में क्या होती है, तो धात्विक गुण में वृद्धि होती है, क्योंकि जो पहले जो तत्व हैं ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम में तो पूर्णतः अधातु हैं, लेकिन जैसे आप नीचे जाएंगे टेल्यूरियम तो वो उपधातु है। इसके बाद आपका प्यारे बच्चों जो पोलोनियम है वो क्या है, धातु है। यदि हम आपसे एक ऑब्जेक्टिव टाइप में क्वेश्चन पूछे कि समूह 16 के तत्वों को किस नाम से जाना जाता है, तो आप लोग सिंपल तरीके से कहेंगे कैलकोजन। क्या? कैलकोजन या ऑक्सीजन परिवार। कैलकोजन का आ, हिंदी क्या होता है, तो आपको बताना है प्यारे बच्चों, क्या कैलकोजन का हिंदी होता है आपका अयस्क बनाने वाले तत्व। क्या? अयस्क बनाने वाले तत्व। तो इस प्रकार से पहला जो अधात्विक प्रकृति वो आपको पता हो गया। मैं आपको सिंपल तरीके से फिर से बताता हूँ, ऑक्सीजन, गंधक और सेलेनियम ये अधातु हैं, ठीक है। टेल्यूरियम उपधातु है, इसको आप लोग नोट डाउन कर लो। कुछ बुक में अधातु मिलेगा, कुछ बुक में उपधातु, लेकिन मुख्य रूप से टेल्यूरियम उपधातु है। कुछ बुक में तो ये भी लिखा जाता है कि सेलेनियम भी उपधातु है, जबकि नहीं है, टेल्यूरियम उपधातु है। और यदि पोलोनियम की बात करें प्यारे बच्चों तो पोलियम, पोलोनियम आपका क्या है, धातु है। तो यह धात्विक प्रकृति आपको पता हो गया। समूह में ऊपर से नीचे चलने पर आपका अधात्विक प्रकृति कम होगी, लेकिन धात्विक प्रकृति बढ़ता है। ऊपर से नीचे चलने पर धात्विक प्रकृति में वृद्धि होती है। अब बात कर लेते हैं भौतिक अवस्था में कि इनके तत्वों की भौतिक अवस्था क्या है प्यारे बच्चों। तो भौतिक अवस्था सिंपल है, ऑक्सीजन गैस है, जबकि अन्य सभी के सभी तत्व ठोस हैं। ऑक्सीजन परिवार में आपको पता है कि oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium, बार बार मैं तत्वों का नाम ले रहा हूं क्योंकि तत्व तो याद ही होना चाहिए। यदि आप ट्वेल्थ क्लास में हैं तो आपको पूरे हंड्रेड, एक सौ अठारह के एक सौ अठारह सभी तत्व याद होना चाहिए। तो ऑक्सीजन आपका क्या है, गैस है, जबकि सभी तत्व क्या हैं, ठोस हैं। अब बात कर लेते हैं गलनांक, क्वथनांक एवं घनत्व की। अब थोड़ा सा देखिए, मेरा काम यही रहता है प्यारे बच्चों कि यदि मैं गलनांक बताऊं तो थोड़ा सा आपको उसके बारे में बता दूं कि गलनांक है क्या। जैसे कोई भी ठोस पदार्थ है उसको आपको द्रव में बदलना है, तो जो ताप की आवश्यकता होती है प्यारे बच्चों उसे कहते हैं गलनांक। आपके पास आयरन है, लोहा है, उसे आप द्रवित करना चाहते हैं तो उसे गर्म करेंगे, और गर्म करेंगे तो कहीं ना कहीं टेम्परेचर लगेगा, ताप लगेगा। तो वह एक ताप जिस ताप पर कोई ठोस पदार्थ द्रव में बदल रहा होता है उसका गलनांक कहते हैं। इसी प्रकार से यदि क्वथनांक की बात की जाए तो क्वथनांक इसका सेम थोड़ा सा डिफरेंस है। हम किसी द्रव को गैस में बदलना चाहते हैं तो भी ताप लगेगा, क्योंकि आप पानी को उबालोगे तो पानी जो होता है वाष्प या गैस में बदलता है, तो टेम्परेचर की आवश्यकता होती है, ताप लगता है, और वही ताप जो है क्वथनांक कहलाता है। लेकिन कोई द्रव वाष्पित कब होगा, द्रवित अवस्था में कब बदलेगा, जब द्रव का दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए। थोड़ा सा नोट डाउन करिएगा, कोई भी द्रव वाष्पित कब होगा, गैसीय अवस्था में कब बदलेगा, जब उसका दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। तो एक निश्चित ताप, जिस ताप पर किसी भी द्रव का दाब वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए, वो उसका क्वथनांक कहलाता है। यह एक सिंपल भाषा में मैं बताना चाहूं कि द्रव में लगा वह ताप, जिस ताप पर वह द्रव गैस में बदल रहा हो, तो वो ताप कहलाता है क्वथनांक। यानी जिस ताप पर कोई द्रव गैस अवस्था में बदल जाए वो क्वथनांक कहलाता है। और घनत्व की बात करें तो घनत्व में एकांक आयतन है, उसमें कितना पदार्थ उपस्थित है। जैसे एक कमरे में यदि आप पांच लोग हैं और उसी कमरे में पच्चीस लोग बैठ जाएं तो फिर घनत्व तो बढ़ जाता है, यानी आयतन सेम है लेकिन उसमें बैठने वाले लोगों की संख्या बढ़ रही है। उसी प्रकार से यदि हम परमाणु की बात करें तो एकांक आयतन में कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं, कितने इलेक्ट्रॉन की उपस्थिति है, ये डिपेंड करेगा घनत्व पे। तो घनत्व मतलब एकांक आयतन पर यदि हम बात करें पृष्ठ के लिए तो आयतन, यदि द्रव की लिक्विड की बात करें तो भैया हमारा हो जाएगा आ, लीटर में आयतन हो जाएगा, तो एकांक आयतन ही कहेंगे लेकिन लीटर में बोल देंगे, बिलियन में बोल देंगे। उपस्थित द्रव्यमान पदार्थ की मात्रा कितनी है उसकी घनत्व कहलाती है। तो यदि हम इस समूह में ऑक्सीजन से टेल्यूरियम तक देखें तो गलनांक, क्वथनांक एवं घनत्व तीनों में वृद्धि होती है। देखिए गलनांक कोई भी परमाणु जितने इलेक्ट्रॉन से आबंधित होगा उसका गलनांक उतना ही अधिक होगा, क्योंकि उसको उतनी ही अधिक एनर्जी की आवश्यकता होगी। तो जब समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं तो सिंपल है, आपको पता होगा कि परमाणु क्रमांक बढ़ता है, ठीक है, और फिर थोड़ा सा पोलोनियम का अपेक्षाकृत गलनांक कम होता है, बाकी मुख्य रूप से टेल्यूरियम तक तो इन तीनों का तीनों चीजें गलनांक, क्वथनांक और घनत्व तीनों चीज बढ़ता जाता है। तो चीजें क्लियर हो गई, गलनांक, क्वथनांक एवं घनत्व, कि जब भी हम समूह में ऑक्सीजन से सल्फर पे पहुंचते हैं, सेलेनियम पर पहुंचते हैं, टेल्यूरियम की बात करते हैं, तो यहाँ पे गलनांक, क्वथनांक और घनत्व तीनों में वृद्धि होती है और पोलोनियम में थोड़ा सा कहीं ना कहीं कम होता है। चार ऑप्शन में ऑब्जेक्टिव में देखिए यहीं से क्वेश्चन उठता है और बनता है कि निम्न में से गलनांक सबसे कम होता है। चार ऑप्शन दे देगा, ऑक्सीजन, सल्फर, सेलेनियम, पोलोनियम, तो फिर पोलोनियम लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा अपेक्षाकृत कम होता है, ठीक, ओके। चलिए आगे बात करते हैं परमाणु त्रिज्या और आणविक त्रिज्या। परमाणु त्रिज्या किसे कहते हैं? कोई भी परमाणु है उसके नाभिक से बाह्यतम कोश के बीच की दूरी क्या कहलाती है? परमाणु त्रिज्या। लेकिन जब समूह में बच्चा लोग ऊपर से नीचे चलते हैं तो परमाणु क्रमांक तो बढ़ता है लेकिन कोश की संख्या बढ़ती है। कोश की संख्या बढ़ने के कारण आकार तो बढ़ ही जाता भैया, आकार बढ़ने से नाभिक का जो बाह्यतम कोश के बीच की दूरी बढ़ जाती है, त्रिज्या बढ़ेगी, ऑलरेडी सिंपल है। यहां पर यदि हम बात करें, जैसे मान लीजिए पहला परमाणु एक कोश है, एक कोश तो होगा नहीं, जैसे हमारा ऑक्सीजन है उसमें आपका वन एस टू टू दो कोश है, फिर इसके बाद तीन कोश हो जाएगा, फिर इसके बाद चार कोश हो जाएगा, है ना, फिर इसके बाद पांच कोश हो जाएगा मेरे बच्चों, पांच कोश। तो देखो ऊपर से नीचे चल रहे हैं तो नाभिक से दूरी यहां पर देखते चलो बढ़ता जा रहा है, नाभिक से दूरी क्या बढ़, बढ़ता जा रहा है, और नाभिक से दूरी बढ़ रहा है मतलब परमाणु त्रिज्या बढ़ रही होती है। हम यदि बात करें समूह में ऊपर से नीचे चलने पर तो ऑक्सीजन से पोलोनियम तक परमाणु क्रमांक बढ़ने के साथ साथ परमाणु त्रिज्या और आणविक त्रिज्या में वृद्धि होती जाती है। सिंपल है, परमाणु त्रिज्या भी बढ़ेगा समूह में ऊपर से नीचे चलेंगे और आणविक त्रिज्या भी वृद्धि होगी। कारण एक ही है प्यारे बच्चों, जब भी हम समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं, जब भी हम समूह में ऊपर से नीचे चलते हैं तो परमाणु आकार बढ़ता है। परमाणु आकार बढ़ने का कारण इलेक्ट्रॉन में, सॉरी, बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन बढ़ते हैं और इलेक्ट्रॉन बढ़ने से कोशों की संख्या में वृद्धि होती है, और जब कोश बढ़ता है तो आकार बढ़ेगा और आकार बढ़ गया तो त्रिज्या बढ़ेगी, क्योंकि त्रिज्या की परिभाषा ही है किसी परमाणु के केंद्र से नाभिक से बाह्यतम कोश के बीच की दूरी परमाणु त्रिज्या कहलाती है। किसी भी परमाणु के नाभिक से बाह्यतम कोश के बीच की दूरी परमाणु त्रिज्या कहलाती है। तो ऑलरेडी जब आकार बढ़ रहा है तो त्रिज्या बढ़ेगी, सिंपल है, समझ गए ना। चलिए बेसिक क्लियर करता चलता हूं, क्योंकि आप लोगों को यदि इसका परिभाषा भी नहीं पता तो आप लोगों को तैयार हो जाएगा। आयनन विभव या ऋण विद्युतता। आयनन विभव क्या है? किसी गैसीय विलगित अवस्था में कोई भी परमाणु है प्यारे बच्चों, तो उससे हम एक इलेक्ट्रॉन निकालना चाहते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन निकालें तो कुछ ना कुछ तो ऊर्जा लगेगी। तो किसी गैसीय विलगित परमाणु में से एक इलेक्ट्रॉन निकालना चाहते हैं तो जो ऊर्जा लगता है उसे आयनन ऊर्जा कहते हैं। अब आप कहोगे गैसीय बोला, विलगित क्यों बोला? अरे प्यारे बच्चों, जैसे कोई ठोस पदार्थ है उससे यदि हम इलेक्ट्रॉन निकालना चाहें तो बहुत आसान नहीं होगा, थोड़ा सा ज्यादा एनर्जी लगेगा। लेकिन वहीं पे यदि हम विलगित परमाणु की बात करें तो विलगित परमाणु के अणु थोड़ा दूर दूर रहेंगे, आकर्षण कम होगा, इसलिए वहां से इलेक्ट्रॉन निकालना आसान होता है। इसलिए गैसीय विलगित परमाणु से परिभाषा में जोड़ा गया गैसीय विलगित परमाणु से बाह्यतम कोश से एक इलेक्ट्रॉन निकालना चाहें तो जो ऊर्जा लगता है उसे हम कहते हैं आयनन ऊर्जा। ऋण विद्युतता किसे कहते हैं? सहसंयोजी बंध से आबंधित इलेक्ट्रॉन साझेक इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता को हम कहते हैं ऋण विद्युतता। थोड़ा सा आप लोग समूह के साथ साथ है ना बाएं से दाएं चलने पर क्या प्रभाव पड़ता है वो चीज मैं बताना चाहता हूं। जैसे प्यारे बच्चों, ये चौदहवां समूह है, फिर पंद्रहवां समूह, फिर सोलहवां समूह, इनमें कोषों की संख्या समान रहती है, लेकिन सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन सोलहवें समूह में होंगे। तो जब मान लीजिए एक ही कमरा है और इसके बाह्यतम कोश में छह इलेक्ट्रॉन का हूं और एक ही कमरा है पांच इलेक्ट्रॉन का हूं, इसमें एक ही कमरा है चार इलेक्ट्रॉन का हूं, तो नाभिक का आकर्षण बल इसमें ज्यादा होगा, नाभिक का आकर्षण बल ज्यादा होगा, इसलिए इसका प्यारे बच्चों आकार थोड़ा सा छोटा होगा, त्रिज्या भी थोड़ा सा कम होगा, और यदि हम इलेक्ट्रॉन निकालना भी चाहें तो ऊर्जा अधिक लगेगी, या इलेक्ट्रॉन प्रवेश कराना भी चाहें तो ऊर्जा अधिक लगेगी, या किसी इलेक्ट्रॉन को खींचना भी चाहे तो ऊर्जा अधिक लगेगी, क्षमता अधिक होगी। इसलिए कहा जाता है कि जब हम समूह में बाएं से दाएं चलते हैं तो आयनन ऊर्जा में वृद्धि होती है, ऋण विद्युतता में वृद्धि होती है और प्यारे बच्चों इलेक्ट्रॉन बंधुता में भी वृद्धि होती है। नोट डाउन कर लो, किसी भी आवर्त में बाएं से दाएं चलेंगे तो आयनन ऊर्जा या आयनन विभव या आयनन एंथैल्पी, ऋण विद्युतता या विद्युत ऋणात्मकता, इलेक्ट्रॉन बंधुता, इन तीनों चीजों में बाएं से दाएं चलने पर आवर्त में वृद्धि होती है। लेकिन जब समूह में ऊपर से नीचे चलने पर यदि हम बात करें, ये आपका ये परमाणु आकार नीचे गया तो परमाणु आकार बढ़ गया, तो प्यारे बच्चों त्रिज्या में वृद्धि होती है, आकार में वृद्धि होती है, लेकिन आयनन ऊर्जा, इलेक्ट्रॉन बंधुता और विद्युत ऋणता में कमी आती है।
बाएं से दाएं चलने पर वृद्धि होती है, नोट डाउन कर लो, लेकिन ऊपर से नीचे चलने पर चाहे आयनन विभव की बात करें, चाहे ऋण विद्युतता की बात करें और चाहे इलेक्ट्रॉन बंधुता की बात करें, तीनों चीजों में कमी आती है, क्योंकि आकार बढ़ना। देखो, आप यदि छोटे आकार में आकर्षण बल प्रबल मानते हैं और बड़े आकार में आकर्षण बल दुर्बल मानते हैं, जब बड़ा आकार है, दुर्बल आकर्षण बल से बंधा हुआ है, तो इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए यार ऊर्जा की तो अधिक आवश्यकता नहीं होगी, कम ऊर्जा लगेगा। इसलिए हम कहते हैं ना, ऊपर से नीचे चलने पर आयनन ऊर्जा की बात करें, आयनन विभव की बात करें, विद्युतता की बात करें, इलेक्ट्रॉन बंधुता की बात करें तो कम होता है। सिंपल है। तो लिख सकते हैं वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु त्रिज्या बढ़ने के साथ साथ आयनन विभव एवं ऋण विद्युतता का मान घटता जाता है। इससे पुष्ट होती है कि ऊपर से नीचे जाने पर धात्विक लक्षण में वृद्धि होती है। तो धात्विक लक्षण के बारे में तो पहले ही बता चुका हूं कि जब भी समूह में आप ऊपर से नीचे चलेंगे तो धात्विक लक्षण में वृद्धि होगी, क्योंकि पोलोनियम एक धातु है, टेल्यूरियम एक उपधातु है। ठीक है, अब बात कर लेते हैं परमाणविकता की, कि ये परमाणविकता कैसे होता है, किस प्रकार से पाया जाता है। तो आपका ऑक्सीजन दो, जो होता है वो द्विपरमाणुक होता है, मतलब O2 के रूप में हमेशा पाया जाएगा। O3 कभी कभी पाया जाता है जब ओजोन के रूप में, तो ये पृथ्वी के निचले सतह पर ओजोन नहीं पाया जाता। वैसे तो 21 किलोमीटर की परत है पृथ्वी के वायुमंडल में प्यारे बच्चों, तो ये पृथ्वी के सतह से क्षोभ मंडल में भी नहीं पाया जाता, समताप मंडल से स्टार्ट होता है, कहीं यहाँ से 20 किलोमीटर के ऊपर 21-25 ऐसे कुछ किलोमीटर का परत है, जिसके कारण हम सुरक्षित हैं। आने वाले पराबैंगनी किरणों को ओजोन परत क्या कर लेती है, अवशोषित कर लेती है। इसी कारण से हमारे पृथ्वी का ताप ज्यादा नहीं हो पाता। यदि ओजोन परत नष्ट हो जाए तो प्यारे बच्चों यहां पर पराबैंगनी किरणें सीधे आएंगी और विभिन्न प्रकार की कैंसर जैसे भयानक बीमारी उत्पन्न हो जाएगा। तो ओजोन जो है O3 है, त्रिपरमाणुक है ऑक्सीजन का, लेकिन ये एक प्रकार से प्यारे बच्चों अणु बन जाता है, लेकिन यहाँ पर मुख्य रूप से जो ऑक्सीजन है O2 के रूप में द्विपरमाणु के रूप में पाया जाता है। और इसका कारण क्या होता है कि पी पाई पी पाई बंध, मतलब पी पी के साथ पार्श्वीय अतिव्यापन होता है, पार्श्वीय अतिव्यापन के कारण पी पाई पी पाई बंध बनता है और द्विबंध बना लेता है। इस समूह में जब अन्य तत्व की बात करें, अन्य तत्व में प्यारे बच्चों तो ये द्विपरमाणु का गुण नहीं होता। अन्य तत्व यदि हम बात करें तो बहुपरमाणविक होते हैं। क्या? बहुपरमाणविक होते हैं, क्योंकि इन तत्वों में पी पाई पी पाई बंध नहीं बनता। और यदि सल्फर और सेलेनियम की बात करें तो ये आठ परमाणु यानी आठ परमाणु एक साथ जुड़े रहते हैं। तो यहां पर ऑक्सीजन आपका द्विपरमाणु, जबकि अन्य सभी तत्व बहुपरमाणुक होते हैं। नोट डाउन कर लें, ठीक है। तो आपसे यदि ऑब्जेक्टिव भी पूछ दिया जाए तो इस प्रकार से आपको याद होना चाहिए।
अगला सातवां भौतिक गुण है इलेक्ट्रॉन बंधुता। इलेक्ट्रॉन बंधुता आपको यहाँ पर समझना है। तो इलेक्ट्रॉन बंधुता मैंने बता ही दिया, ज़्यादा समझाने की जरूरत नहीं है प्यारे बच्चों, कि हमने कहा था कि बाएं से दाएं चलने पर इलेक्ट्रॉन बंधुता में वृद्धि होगी और जब ऊपर से नीचे चलते हैं तो इलेक्ट्रॉन बंधुता में कमी आएगी। तो इसको मैं ज़्यादा है ना समय नहीं दे रहा हूँ, ये आप लोग नोट डाउन कर लो, स्क्रीनशॉट लेने का भी समय दे देता हूँ, स्क्रीनशॉट कर लो। और यहाँ प्यारे बच्चों कई सारे बच्चे कहते हैं नोट्स, तो नोट्स के लिए मैं बोलता हूँ कि छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट करें, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। इस पर क्या है आपको प्रॉपर रूप से बहुत कम चार्ज में प्यारे बच्चों, जो आप अदर जगह बहुत हाई लेवल चार्ज में नोट्स लेते हैं, मैं बहुत कम चार्ज पर आपको नोट्स प्रोवाइड कराऊंगा, बेहतर से रूप आप तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला हम देखते हैं श्रृंखलन की। इलेक्ट्रॉन बंधुता मैंने पहले ही समझा दिया था प्यारे बच्चों। इलेक्ट्रॉन बंधुता है क्या, थोड़ा परिभाषा बता दूं कि कोई भी आपका गैसीय विलगित अवस्था में परमाणु है, उसके बाह्यतम कोश में हम एक इलेक्ट्रॉन प्रवेश करा रहे हैं। कोई भी गैसीय विलगित परमाणु है, उसके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन हम प्रवेश करा रहे हैं प्यारे बच्चों, तो जो इलेक्ट्रॉन प्रवेश कराने में ऊर्जा मुक्त होती है उसे कहते हैं हम इलेक्ट्रॉन बंधुता। गैसीय विलगित परमाणु के बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन प्रवेश कराना चाहते हैं, जब एक इलेक्ट्रॉन प्रवेश कराएंगे तो उससे जो ऊर्जा मुक्त होगी प्यारे बच्चों उसे कहते हैं इलेक्ट्रॉन बंधुता। चीजें क्लियर है। अब बात कर लेते हैं श्रृंखलन की। तो श्रृंखलन में ऑक्सीजन एवं सल्फर में श्रृंखलन का गुण है होता है। ऑक्सीजन की अपेक्षा सल्फर में यह गुण अधिक होता है। निम्न प्रकार से पॉलीऑक्साइड या पॉलीसल्फाइड ज्ञात है। श्रृंखलन का मतलब कई सारे परमाणु आपस में जुड़ जाएं। जैसे यहां पर डायग्राम में बना है कि ऑक्सीजन ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन, और जहां सल्फर तो और कई सारे सल्फर, अष्ट परमाणु होता है, आठ सल्फर एक साथ जुड़ने की क्षमता रखते हैं, जबकि ऑक्सीजन ऐसा नहीं कि आठ ऑक्सीजन जुड़ जाए, केवल दो ही ऑक्सीजन को जोड़ सकता है। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों मैंने आपको लगभग आठ भौतिक गुण करा दिया, और इसके हाइड्राइड जो अगले वीडियो में मैं करा दूंगा और आप लोग उसे तैयार कर लेना। प्रीवियस ईयर के वीडियो भी देख सकते हैं, बेहतर रूप से तैयारी कर सकते हैं। और आज का ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। इसी प्रकार की वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।